करें लिगमेट ञेक करने बीच में फी पूरे जा है लिगमेट क काँ लिगमेट जिख़ाएं यह तो नी तो नी बॉन पर गिज गायँ वह दोन पर देंब कि बीच में इसको कहते है एंट्रोश्यस मंब्रे जांडू जान्य पर능 थे STARN बून-जक और सी रिंखेयल को से इस बेंद कानी रिंटी स्टे हम रूइल हैंनल किया छो इसने और संट कॉर्ण से गवेवान के युश्ट्र से वह है थे यह आ हैंनलाई से बनाएछ इसर पिस इंबन स्टी हमारी आपनार कानी लिए प्रोख्इमल पॉर्शिंग जो पैस्पंप पॉर्शिंग यूपन रियूरा उते है। आफ Katherine आफिन रियुकैकूरल कोक्वेशृ। तेटवम्स जो होता है ! जूँकि अलबो जुएंट का एक लिगमेंट है रेडियल साइड पे होता है, तो वह इसको रियो इन्फोर्स करता है, मतलब कि इसको स्ट्रेंग प्रोवाइड करता है, लेटरल साइड पे इसके अचाजी, अचाजी, the next ligament is the quadratic ligament, Quadrate ligament जो है यहां पर अब देखें तो अल्र नोच है अल्र नोच को बिलकुल जो inferior part होता है inferior border जो होता है वहां से यह arise होता है और यह जाकि जो radial head है वहां पर यह attach हो जाता है जो है इसारी इस नट अल्र नोच यह जो है radial notch because it is for radial head आप से जो है radial notch radial notch से inferior surface यह arise होता है और जाकि attach होता है radial radius के neck पर simply attach हो जाता है यह क्या करता है कि यहां पर जो capsule होती है न जो elbow capsule है उसको इसका है इसका होते है कि यह छो एक धूसरी के आझ्छो नां हो जाए से अच्राइट को भी नित करता है इसको की JA लिगमिन आशे फिरन आशे को भी मिशन को बहसं नुभर्वाइब करता है vo jika Bur 210 बव्यख यह था है तो यह radius को जो है यह end contact रखता है विद अलना, तो इस वज़े से अगर हम pronation भी करते हैं, supination भी करते हैं, तो इसमें यह tight होता है और movement को जो है limit करता है, अच्छा जी, the oblique cord, the last one ligament is the oblique cord, oblique cord जो है यह एक flat facial band होती है, त्योंकि हमारे cord आपके ventral surface पे है, यह जो है 90 angle बनाता है विद अंट्रोशिस membrane, तो यहां पर यह देखे, यह 90 angle बनाता है, अच्छा यह जो है, यह जो है, अराइस का से होता है, यहां जो, रेडियल नोच है, रेडियल नोच के inferiorly यहां से अराइस होता है, और जाकि जो रेडियल टुब्लोसिटी होती है, या बैस्टेटल टुब इसके नीचे जाकी इंसर्ट हो जाता है, यह जो है, इसके जो है, फंक्षनल सिग्निफिकंस कोई खास clear तही है, लेकिन यह help करता है, कि assist करता है, and preventing the separation of the radius from the unna, ता कि unna और radius जो है, वह एक दिसके separate ना हो जाए, तो उसमें यह help provide कर सकता है, वास जो जो इसका है, कोई clear significance इ जो और आरा में इस यहां प्रतखेतराय दोसावार काृँ टेश होते हैं तो पालमर और डोर्सल और रिडियो अल्मनर लिडमेंट्वे मायं में आपके कहाँए क्या विक पयाँतina और जो गिर्कौंताय है और पालमर बसे इस पालमर अलोर शानिरि इस आपके है क्याँ यह दोरो जाके फोबिया पे अटेज होते हैं and styloid process पे अटेज होते हैं अल्मा के styloid process पे से ही है अच्छे जो palmar ligament होता है यह 2 mm longer होता है than the dorsal ligament से है so palmar की जो length है that is 22 mm and dorsal की जो length है that is 18 mm से है so palmar जो है that is 2 mm longer than the dorsal अच्छे दोरों ligament जो है यह जाके कहां पे अटेज होते है अल्मा फोबिया and the ulnar styloid process पे सही है अच्छे अब introsious membrane है so introsious membrane जो है यह alna and radius की बीच में मिम्ब्रेन होती है यह पूरा देखे यह alna and radius की बीच में उसको cover करता है अच्छे यह transverse stability provide करता है transverse stability का मतले भी है कि अगर आप इनको laterally pull करते है या medially pull करते है तो यह जो है एक दूसरे से इनकी separation नहीं होती this is the transverse stability अच्छे यह complex structure है जिसके 3 components होते एक इसका central portion होता है एक इसका membranious portion होता है और एक जो है इसका dorsal oblique cord होता है से यह यहां पर आप देखे तो यह जो light से नज़र दिस the dorsal oblique cord यह जो है this is the central और यह वाला part जो है और यह वाला part यह दोलों है membranious portion से अच्छे central band जो है इसका यह काफी जादा thick and काफी strong होता है like ligaments की तरह यह किसी tendon की तरह जो है इसका structure होता है से यह और इसके fibers जो है वो oblique ली जाते है from the radius to alna जो है यह oblique ली जा रहे होते हैं से अच्छे जी इसके इलावा जो है इसमें collagen content काफी ज्यादा होता है और उस collagen के इर जो है elastin fibers होते हैं से अच्छे जो है collagen elastin ये ज्यादा इसकी proximal band होते हैं यह इसका proximal band हो जाता है यह वाला part जो ये AV link अब ये जो है न ये part इसका proximal portion है क्योंकि ये जो है proximal under joint यहां पे होता है यह जो है इसका proximal portion है यह ज्यादा यहां पर collagen content जो है वो ज्यादा होता है as compared to the distal one से यह अच्छे जो इसके tensile strength जो है वो 84% of the petalor tendon है petalor tendon जो है वो बहुत ज्यादा strong होता है so उसकी comparatively जो है यह 84% इसकी strength है से यह अच्छे यह taught रहता है अगर आप rotation करते है whether you supinate or pronate लेकिन दोनों rotation में जो है यह काफी ज्यादा taught रहता है सही है ताकि joint जो है जो है जो अलना और रेडियस है वो इक दूसरी के साथ stabilize रहे और approximation रहे अच्छे इसको जो membranious portion होता है यह वाला पार्ट यह पूरा पार्ट और यह वाला पार्ट जो है इसकी membranious portion है the proximal membranious portion and the distal membranious portion यह काफी soft packed होता है और यह इसकी में इसनटर होता है उसके आप जो प्रेसेंट होते हैं यहाँ पर यहाँ पर proximal है और यहाँ और यहाँ पर distal लेक्मः परिफरी मखंशन अलती है और यह काफी scars इसमें डॉर्सल ब्लीक कोड यहां पर देखें, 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 इसमें डॉर्सल ब्लीक कॉबड ये जो है इसके फाइबर बिलकुल आपोजित होते हैं is the wolf depends days die बेंड बền जो है वोई इस डिरेक्टिन मेंचा रही है और इसके फाइबर जो है वो इस डिरेक्टिन में जारही है जो बिलकुल इसगे डान डारइकशन में जा रहा यहां पे आती है, maximum pronation में इसमें deformation आती है, सही है, बिल्कुल अपोजेट है, to the membranous portion उसमें deformation, supination या neutral position में आती है और इसमें deformation बिल्कुल maximum pronation में आती है, सही है, so these were the ligaments, the distal radial joint के and proximal radial joint के जो ligaments थे, वो हमने कवर का लिए है, सही है,